125 सीसी के सेगमेंट में स्पोर्ट कैटेगरी में Bajaj Pulsar 125 पूरी तरीके से फिट बैठती है। 2022 में इस बाइक को कुछ बदलाव के साथ में लॉन्च किया गया है। उन सभी बदलाव के बारे में इस वीडियो में डिटेल में जानेंगे। लेकिन कुछ और ऐसी भी कमियां हैं जिनको bajaj को समय रहते अपग्रेड करना चाहिए। वो क्या है, इस वीडियो में आगे पार्ट में जानेंगे। तो सबसे पहले तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, technical SHT YouTube channel को Subscribe करने के साथ साथ बेल आइकन को ऑल पर सेट कर लीजिए, क्योंकि इस बाइक के कंपटीटर ऑलरेडी मार्केट में अवेलेबल हैं। उन सभी के साथ में इसका कंपैरिजन बहुत ही जल्द आने वाला है, जिससे नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल जाए। नमस्कार दोस्तों, मैं हर्ष हाजिर हूं आप सभी के सामने एक बार फिर से new time and new technology के साथ। स्टार्टिंग इसके लुक से करते हैं। ये है Bajaj Pulsar 125 सीसी का नया कलर, जो कि मैट ग्रे कलर में है। कंपनी ने इसके ऊपर लाइट ग्रीन कलर के स्टिकर लगाकर दिए हैं। ये है इस बाइक का फ्रंट का डिजाइन। फ्रंट में कंपनी ने ट्रांसपेरेंट ब्लैक वाइजर लगाकर दिया है, जिसकी वजह से फ्रंट डुअल टोन में बनता है। यहाँ पर मैट ग्रे कलर की फाइबर का उपयोग किया है। इस बाइक में कंपनी ने हेलोजन हेडलाइट्स दी हैं, डीआरएल नहीं दिए हैं, लेकिन उनकी जगह पर यहाँ पर बल्ब लगाकर दिए हैं। Non flexible side turn indicator लगाकर दिए हैं, जो कि बल्ब में दिए हैं। यहाँ पर ग्रीन कलर का स्टिकर लगा है, जो कि इसके लुक को इनहेंस कर रहा है। फ्रंट में बॉडी कलर में ही मडगार्ड मिलता है, जो कि फाइबर का है। bajaj ने इस बाइक के फ्रंट में टेलीस्कोपिक सस्पेंशन लगाकर दिए हैं। सस्पेंशन पर फ्रंट में दोनों साइड में रिफ्लेक्टर मिलते हैं। ये डिस्क वेरिएंट है। डिस्क का साइज है 170 mm। एलॉय व्हील्स मिलते हैं। फ्रंट में कंपनी ने एमआरएफ कंपनी का ट्यूबलेस टायर दिया है, जिसका साइज है 8017 यानी कि 17 इंचेस। दूर से कुछ इस तरीके का लगता है। आइए मैं आपको लेफ्ट साइड से भी दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये है इसकी लेफ्ट साइड से प्रोफाइल। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं इसके टैंक की। 2022 में जो नया मॉडल आया है उसमें पल्सर यहाँ पर 3D में लिखा है, पहले स्टिकर में आता था। उसके नीचे ग्रीन कलर का स्टिकर लगा है। इसमें कंपनी ने टैंक काउल भी दिया है, जिसके ऊपर भी स्टिकर लगाकर दिया है। इसका टैंक काउल फाइबर का है। एक बहुत बड़ा नेगेटिव पॉइंट है इस बाइक में, कंपनी इसमें अभी भी कार्बोरेटर लगाकर दे रही है। इसमें एफआई यानी कि फ्यूल इंजेक्शन नहीं मिलता है। हालांकि जिन लोगों को फ्यूल इंजेक्शन नहीं चाहिए उन लोगों के लिए तो ये सबसे अच्छी बात है, और केवल यही ऐसी बाइक है जिसमें आपको कार्बोरेटर मिलता है 125 सीसी के सेगमेंट की। इसके इंजन की बात की जाए तो bajaj ने इस बाइक में 124.4 सीसी का इंजन दिया है, जो कि 4 stroke single cylinder 2 valve twin spark BS6 engine है। मैक्सिमम पावर आउटपुट देता है 12 पीएस की और मैक्सिमम टॉर्क है इसका 11 न्यूटन मीटर का।
इस बाइक में कंपनी ने किक भी दी है, जो कि बहुत अच्छी बात है। Five speed manual transmission gear box दिया है, फर्स्ट डाउन, बाकी के सभी अप। अब इस बाइक में company side stand engine cut off sensor लगाकर भी दे रही है। 2022 में अब जितनी भी कंपनियों की बाइक आ रही हैं उनमें ज्यादातर ये फीचर आने लगा है। सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से ये फीचर बहुत अच्छा है। इसके लेफ्ट सेक्शन पर यहाँ पर कोई भी स्टिकर लगाकर नहीं दिया है, चाबी लगाकर आप इसको ओपन भी कर सकते हो। टैंक पे नीचे की साइड में यहाँ पर एक रबर की पैडिंग लगाकर दी है, जिसमें ग्रीन एंड ब्लैक ग्राफिक्स का यूज किया है। ये सिंगल सीट वाला वेरिएंट है, इसमें स्प्लिट सीट वाला भी वेरिएंट आता है। आप जो अभी ये कलर देख रहे हो वो केवल और केवल पहले स्प्लिट सीट वाले में ही आता था, लेकिन 2022 में अब ये सिंगल सीट में भी आने लगा है। इस बाइक के हैंडल का डिजाइन कुछ इस तरीके का है, पहले जैसा ही है, कुछ भी बदलाव नहीं किया है। लेफ्ट हैंडल पर पासिंग स्विच मिलता है, low beam high beam switch मिलता है, साइड टर्न इंडिकेटर स्विच मिलता है और एक हॉर्न का स्विच मिलता है। आइए राइट हैंडल पर देख लेते हैं, इंजन किल स्विच दिया है और उसके नीचे सेल्फ का स्विच दिया है। बाइक को स्टार्ट करेंगे, इंजन और एग्जॉस्ट के साउंड को भी सुनेंगे। राइट हैंडल पर फ्रंट की तरफ ब्रेक लीवर के ऊपर कंपनी ने यहाँ पर एक प्रोटेक्शन लगा कर दिया है, जो कि फाइबर मटेरियल का है। इस बाइक के ORVM का डिजाइन कुछ इस तरीके का है, जो कि पहले आता था, कोई भी चेंजेस नहीं है। डुअल हैंडल में ये बाइक आती है, आप लोग देख सकते हैं इस तरीके से। ये है इस बाइक का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। इसके इग्निशन को ऑन करते हैं और देखते हैं किस तरीके से स्टार्ट होता है इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। आप लोग देख सकते हैं स्टार्टिंग का तरीका पुरानी bajaj जैसा ही है। लेफ्ट में एनालॉग आरपीएम मीटर मिलता है, उस पर bajaj का लोगो लगा हुआ है, आप लोग देख सकते हैं। और राइट साइड में एक डिजिटल मीटर मिलता है, जहां पर स्पीड, ऑडोमीटर वगैरह सभी फीचर्स हैं। उसके ठीक नीचे कुछ इंडिकेटर मिलते हैं, जैसे कि न्यूट्रल का हो गया, इंजन इंडिकेटर हो गया, साइड टर्न इंडिकेटर हो गया, low beam high beam indicator हो गया। एक बार फिर से मैं आपको ऑन करके दिखा देता हूं, कुछ इस तरीके से स्टार्ट होता है। आइए आगे बढ़ते हैं और भी फीचर्स के बारे में जानते हैं। रियर में कंपनी ने ट्विन गैस शॉक सस्पेंशन लगाकर दिए हैं, जो कि एडजस्टेबल भी हैं। पास से दिखा देता हूं, यहाँ से आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं। प्लेन के लिए फुटरेस्ट भी दिया है और साड़ी गार्ड भी लगा कर दिया है। सीट काउल की अगर बात की जाए तो यहाँ पर 125 का स्टिकर लगा है और टायर में ऊपर की तरफ टायर हगर भी लगा है। इस बाइक में आपको चैन कवर मिलती है, जो कि बहुत अच्छी बात है। रियर टायर की बात की जाए तो कंपनी ने एमआरएफ कंपनी का ट्यूबलेस टायर दिया है, जिसका साइज है 190 17 इंचेस। इसके अलॉयज पर ग्रीन कलर का स्टिकर लगा है, जो कि एक स्पोर्टी लुक प्रोवाइड करा रहा है। प्रॉपर रियर सेक्शन की बात की जाए तो एलईडी टेल लाइट्स मिलती हैं, जो कि बहुत अच्छी लगती हैं दिखने में। पुराना वाला ही डिजाइन है, लेकिन अभी भी पॉपुलर है। Non flexible side turn indicator मिलते हैं, जिनमें बल्ब का यूज किया है। यह है इस बाइक का रियर से राइट साइड से प्रोफाइल। इस साइड भी कंपनी ने यहाँ पर ग्रीन कलर के स्टिकर लगाकर दिए हैं। आइए अब मैं आपको इसका एग्जॉस्ट दिखाता हूं, जो कि कुछ इस तरीके का डिजाइन है, पुराने वाला ही है, कुछ भी बदलाव नहीं किया है। मैट ब्लैक कलर में है और इसके ऊपर कवर लगाया गया है मैट ग्रे कलर का। राइट साइड भी सीट काउल पर 125 सीसी को मेंशन किया है और इसकी अगर सीट की बात की जाए तो इसके ऊपर भी ग्रीन कलर की स्टिचिंग की है। राइट साइड से इस बाइक की प्रोफाइल कुछ इस तरीके की है। रियर ब्रेक लीवर मिलता है यहाँ पर। इसमें किक स्टार्ट का भी फीचर मिलता है, जो कि मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, दोबारा से दिखा देता हूँ। आइए अब मैं आपको राइट साइड से इसके टैंक का डिजाइन भी दिखा देता हूँ, कुछ इस तरीके का है। आइए अब इस बाइक को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं स्टार्ट करने के बाद क्या-क्या इसमें बदलाव होता है, कौन-कौन से नए फीचर्स मिलते हैं। आइए मैंने इसके इग्निशन को ऑन कर दिया। इग्निशन को ऑन करने के बाद आपको तुरंत से ही सेल्फ नहीं लेना है, बल्कि दो तीन पाँच दस सेकंड तक रुक जाना है। जब ये आपका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर पूरी तरीके से रेडी हो जाए उसके बाद आपको सेल्फ लेना है और सेल्फ जैसे ही लेते हैं आप इस बाइक में, एक ही बार में ये बाइक स्टार्ट हो जाती है। देखिए बाइक स्टार्ट हो चुकी है। आप लोग इसका आरपीएम देख सकते हैं, ऊपर की तरफ बढ़ रहा है जब मैं इसका एक्सीलेटर ले रहा हूँ। जैसे ही इस बाइक को स्टार्ट करते हैं वैसे ही मैं आप लोगों को दिखाना चाहूँगा, इसके जो जितने भी बटन्स हैं उन सभी के पास में लाइट जल चुकी है, जो कि मुझे bajaj का पर्सनली सबसे अच्छा फीचर लगता है। बाइक को स्टार्ट करने के बाद इसकी हेडलाइट भी जल जाती है और इसके साइड बल्ब भी जल जाते हैं। हेडलैम्प में कंपनी ने हेलोजन दिया है, जो कि रूरल एरिया के लिए सबसे परफेक्ट है। ये इसका लो बीम हाई बीम हो सकता है मैं दिन में दिखा रहा हूं तो आपको उतनी विजिबिलिटी ना दिख रही हो, लेकिन लाइट इसकी परफेक्ट है। अब आप इसके इंजन और एग्जॉस्ट के साउंड को सुनिए। पूरा पूरा पल्सर 150 वाला फील दे रही है। आपको इसके इंजन का साउंड कैसा लगा, एग्जॉस्ट का साउंड कैसा लगा, प्लीज कमेंट करके मुझे जरूर बताएं। इस बाइक के और भी वेरिएंट्स आते हैं, उन सभी की चैनल पर वीडियो ऑलरेडी अवेलेबल है। लिंक आपको आई बटन में और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। देखिए सेम कलर में split seat में भी आती है और सिंगल सीट में भी आती है और सीसी इक्वल है। मैं स्पेशल thanks कहना चाहूंगा शंकर bajaj को, जिन्होंने यह बाइक मुझे प्रॉपर रिव्यू के लिए प्रोवाइड की है। इनका ये शोरूम उत्तर प्रदेश के इटावा जिले के मेन सिटी इटावा में है और इटावा में भी दो जगह, पक्के बाग पर और पक्के तालाब पर। इनका नंबर और इनका एड्रेस आपकी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहा है। यदि आपको bajaj की कोई भी बाइक लेनी हो तो आप इनसे कांटेक्ट कर सकते हैं। इनके पास bajaj की सभी मॉडल की बाइक ऑल टाइम अवेलेबल होती हैं। यदि कोई पर्टिकुलर आपके हिसाब से मॉडल अवेलेबल नहीं है तो वो बहुत ही जल्द आपको अवेलेबल करा दिया जाएगा। यहाँ का स्टाफ काफ़ी ज़्यादा कोऑपरेटिव है, आपको यहाँ से बाइक लेने में कोई भी समस्या नहीं होगी। यदि आप वीडियो देखकर जाएं तो आप हमारा रेफरेंस भी दे सकते हैं कि हमने technical SHT YouTube channel पर वीडियो देखी थी, वो देखकर मैं आया हूं। बहुत ही जल्द bajaj की नई बाइक लॉन्च होने वाली है और कुछ नए बाइक के मॉडल भी आने वाले हैं। उन सभी की वीडियो सबसे पहले आपको मिल जाएगी। आप technical SHT YouTube channel को Subscribe करने के साथ साथ बेल आइकन को ऑल पर सेट कर लीजिए, जिससे मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो आपसे ना छूटे। जिसका मैंने अभी रिव्यू किया उसका पूरा नाम है Bajaj Pulsar 125 Neon. Total चार वेरिएंट में दो ड्रम वेरिएंट आते हैं और दो डिस्क वेरिएंट आते हैं। पहला वेरिएंट हो गया disc with split seat, disc with single seat. बाकी के दो और variant drum with single seat, drum with split seat. आइए अब इसके Price की बात कर लेते हैं। चारों वेरिएंट्स की अलग अलग Price है। मैं आपको एक्स शोरूम Price बताऊंगा। ड्रम सिंगल सीट से इसकी स्टार्टिंग होती है लगभग बयासी हजार रुपए के आसपास और इसका टॉप वेरिएंट है डिस्क विथ split seat, इसकी कीमत जाती है लगभग सतासी अठासी हजार रुपए के आसपास। ऑन रोड Price के लिए आप लगभग सत्रह अठारह हजार रुपए और ऐड कर दीजिए, जो कि आरटीओ और इंश्योरेंस का होगा। ये मैंने आपको रेट का एक रफ आइडिया दे दिया है, आप इसको एक्चुअल Price ना माने क्योंकि Price हर शोरूम की, हर सिटी की और हर स्टेट की अलग अलग होती है। इस बाइक की अगर माइलेज की बात की जाए तो कंपनी क्लेम करती है इसका माइलेज 50 से ऊपर रहता है।
तो दोस्तों बस फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। मुझे उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी, तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड के साथ इसको शेयर कर दीजिए। अगर आपका कोई भी सवाल या फिर कोई भी सुझाव हो कमेंट करना ना भूलिएगा। और अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को Subscribe नहीं किया है तो technical SHT YouTube channel को आप Subscribe कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस और इंपॉर्टेंट वीडियोस, जी हाँ भाई इंपॉर्टेंट वीडियो समय समय पर लाता रहता हूं। जय हिंद, वंदे मातरम। आप हमारे सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को फॉलो कर लीजिए, जिससे सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।